है गाई असलाम वालेकूम आइम अगें हेर विद अनीड टॉपिक राइट और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूली और इस बेल के आइकन को क्लिक कीजिए तके आपको हमारे आने वाले तमाम वीडियो के बारे में अपडेट मिलती रहे रहे राइट आज का जो वो आपका है इधर और अच्छाए इधर और भी आपका एक को रिलेटिब कंजेक्शन है जिससे हमने लास्ट चमपड़ाय था आपको नोट टॉनली बट आलसो और नीधर नोर अच्छाए इधर और का जो लबजी मान है वो आपका होता है या तो ये या तो वो बनलब इस sentence आपका होगा हमारा या तो मेरी अम्मी मुझे प्यार करती है या तो मेरे अब्बु मुझे प्यार करती है अब यहां पर आपके होगे दो subject अम्मी और अब्बु तो ये अम लगाएंगे पहले वाले subject से पहले तो जैसे के either my father or my mother loves me और इसका जो वर्ब की selection है जैसे मैं आ पूर सरसज़ाद teaches me ओके या तो मेरी बहन मार्किट जा रही है या तो मेरा बाई मार्किट जा रहा है तो there are two subject either my brother or my sister is going to the market ओके या आपके पास होगे दो subject की अब बात होगे दो वर्ब के बारे में अच्छा अब दो वर्ब की जब बात हो तो subject आपका एक ही रहेगा जैसे मुझे कहना यार मैं या तो किताबें पढ़ता हूँ या तो टेलिविजन देखता हूँ अपने free work में तो I either watch television or read books in my free time या तो मैं नाशते में चाय पीता हूँ या तो biscuit काता हूँ तो there are two verbs चाय का पीना बिस्किट का खाना तो I either take tea or eat biscuits in my breakfast या आपको हो गया है दो वर्ब अब बात करते हैं दो object के बारे में या मैं नाशते में या तो चाय पीता हूँ या तो काफी पीता हूँ अब वर्ब आपका एक ही हो गया पीना और there are two object coffee and tea right here तो मैं कहता हूँ कि I I take अब ये आपका use होगा before your object right I take either tea or coffee in my breakfast okay या तो मैं बाइक चलाता हूँ या तो मैं cycle चलाता हूँ तो I ride either bike or cycle okay या आप क्यों हो गया है दो वर्ब के बीच में और आप इसको different tenses में इस्तमाल कर सकते हैं जैसे इनके rules होते हैं right here जब बात होती हैं दो compliment के बारे में okay जैसे या मैं अपने दोस्तों से मिलता हूँ या तो Sunday को या तो Friday को okay तो दो यहाँ पर आपके modifier है टाइम है मिलब आपके days है तो Friday और Sunday तो I meet my friends either or Sunday or Friday okay either sorry either on Sunday or Friday right अच्छा ठीक है या तो मैं सुबह 6 बजे उड़ता हूँ या तो मैं सुबह 7 बजे उड़ता हूँ अक्सर तो I get up either at 6 o'clock or at 7 o'clock everyday right guys तो यहाँ क्यों होगे दो modifier के बीच में अब जब बात होती है दो compliment okay जैसे हमने आपसे पहले कहाता कि जब बात होती है बीवर्प के बारे में तो we do not have any object we always go with compliment तो जैसे मुझे कहना है या तो यह एक doctor होगा या तो यह एक teacher होगा E will be either a doctor or a teacher right